Hello my foodies friends, तो आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ रसगुल्ले की recipe. रसगुल्ले बनाने के लिए मैंने लिया है ये एक लीटर दूध। ये दूध ऑलरेडी नॉर्मल दूध है, जैसे काउ मिल्क होता है। आप चाहो तो टेट्रा पैक भी यूज़ कर सकते हो। इसे अब हम गैस पे चढ़ा देंगे और बस इसे उबलने तक छोड़ देंगे। तो देखिए जैसे ही इसमें बहुत अच्छे से उबाल आएगा, हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तो देखिए जैसे हमने मैंने दूध ऐसे ही छोड़ दिया था और ये थोड़ा सा ठंडा होने लग जाए, मतलब हल्का सा जैसे इसका सिर्फ धुआं बाहर निकल जाए, बस उतना ही देर तक हमें इसे छोड़ना है। तो बस अब मैं इसमें ऐड करने जाऊंगी थोड़ा सा, आप चाहो तो इसमें नींबू का रस भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं आज आप लोगों को बता रही हूँ विनेगर से। मैंने ये एक चम्मच विनेगर लिया था। एक ढक्कन विनेगर लेने के बाद मैं इसे हल्का सा चलाऊँगी। देखिए हल्का हल्का ये चेंज होने लग गया इसका कलर। मैं इसे एक चम्मच और ऐड कर रही हूँ। अब बस इसे थोड़ा हल्का हल्का चलाए, धीरे धीरे ये देखिए पानी ऊपर आ जाएगा और बिल्कुल छेना हमारा फट चुका है। अब इसमें मैं बिल्कुल नहीं डालूँगी और इसी तरह से चलाते हुए थोड़ा छेना और बाहर निकल जाए। तो देखिए कुछ ही टाइम में बिल्कुल छेना का पानी अलग हो चुका है और छेना भी बिल्कुल अलग हो चुका है। अब इस स्टेज पर हम इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और अब इसे ड्रेन कर लेंगे। तो बस मैं इसमें एक हल्का सा कपड़ा डाल रही हूँ। आप चाहो तो कोई वाइट पतला कपड़ा ले सकते हो, मेरे पास हल्का सा मोटा कपड़ा था तो मैंने यही यूज़ कर लिया। ये जस्ट एक रुमाल है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अपना छेना का पानी और छेना। तो देखिए पानी बिल्कुल झड़ जाएगा और छेना इस तरीके से रह जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा हल्का सा हटाते हुए छेना के पानी को मैं बिल्कुल अलग कर दूँगी इससे। तो देख रहे हैं बिल्कुल इसी तरीके से करना। ये बहुत मेन काम होता है फ्रेंड्स बनाने के लिए रसगुल्ले, क्योंकि जितना अच्छा हमारा छेना होगा बिल्कुल उसी तरीके से हमारे रसगुल्ले भी बहुत अच्छे होंगे। अब ठंडा पानी से इसे धो लेंगे ताकि हमारे छेना के अंदर जो भी विनेगर का जो भी हल्का सा भी टेस्ट है वो बाहर निकल जाए। इसे बहुत अच्छे से हमें ठंडे पानी से धो लेना है ताकि इसकी गर्माहट भी हट जाएगी और उसके साथ साथ जो हमने विनेगर डाला था ना उसका जो भी थोड़ा बहुत होगा वो भी बाहर निकल जाएगा। इसमें बिल्कुल भी खट्टापन नहीं रहेगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। ये बिल्कुल अच्छे से हमें इसे धो लेना है और अब इसे बहुत अच्छे से मैं निचोड़ लूँगी और इसके पानी को छेना से बिल्कुल अलग कर दूँगी। अगर आपका पतला कपड़ा रहेगा तो थोड़ा इजी हो जाएगा, मेरा थोड़ा मोटा कपड़ा था इसलिए मुझे थोड़ा कस करके अच्छे से इसे निकालना पड़ा इसका पानी। लेकिन ये पानी भी बिल्कुल वेस्ट नहीं जाता है फ्रेंड्स। आप चाहो तो इससे आटा गूंद सकते हो, इसकी कढ़ी बना सकते हो, बहुत अच्छी बनती है।
और ये पानी को बिल्कुल अलग करके रख देंगे। मैं तो इसका यूटिलाइज़ कर ली थी, मैंने इससे आटा गूंदा था। आप चाहो इसे आटा गूंद सकते हो, कढ़ी बना सकते हो, जो चाहो आप वो कर सकते हो। बहुत ही अच्छा पानी होता है ये। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से निकल चुका है हमारा छेना बाहर। ये देखिए बिल्कुल टाइट सा छेना बाहर निकला है ना। तो बस इसी तरीके से हमें अपने छेने को बनाना है। छेना बनाने के बाद इसका मेन काम और एक होता है, वो होता है इसे अच्छे से मथना। जितने अच्छे से आप इसे मथोगे ना, हमारी बिल्कुल वैसे ही हमारे रसगुल्ले होंगे। इसे मथते वक्त हमें बहुत अच्छे से मथना है इसे, ताकि बिल्कुल अच्छे से इसका हमारा राउंड शेप बन जाए, अच्छे से बॉल बन जाए। मैं इसमें एक चम्मच डाल रही हूँ मैदा। अगर आप मैदा की जगह मैदा नहीं डालना चाहे तो आप सिर्फ छेना के भी रसगुल्ले बना सकते हो, बहुत अच्छे बनते हैं। मैं इसकी भी recipe आपको बहुत जल्द दूँगी। ये इस वक्त मैं एक चम्मच इसमें मैदा ऐड करी हूँ और बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसे कंटिन्यूसली 10 से 15 मिनट तक बस इसी का यूज़ करना है फ्रेंड हमें, और इसी की सहायता से हमें अच्छे से यूज़ करना है। तो देखिए बिल्कुल बंद गया है ना, लग रहा है ना कोई डो बनाया है हमने। बस इसे मैंने 15 से 20 मिनट तक इस तरीके से किया था। बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट सा डो रेडी हो गया था। अब मैं इसे इस तरह से करके छोटे छोटे बॉल साइज़ की पेड़ी कर लूँगी। तो बस इसे राउंड राउंड इस तरीके से करना है। इसे आपको इस तरीके से इसका बॉल का शेप बनाना है कि एक भी क्रैक नहीं रहे, क्योंकि अगर एक भी क्रैक रहेगा ना फ्रेंड तो हमारे रसगुल्ले फूट जाएंगे और वो नहीं फूल पाएंगे। इसलिए हमें ये ध्यान देना है कि हमारे जो भी पेड़े बनाए हम, जो भी बॉल बनाए ना, वो बिल्कुल ना फटे। तो देखिए बहुत अच्छे से बन चुके हैं। एक लीटर में ही कितने मेरे अठारह रसगुल्ले बन चुके थे। तो बस अब एक ले रही हूँ मैं बाउल। अब मैं इसमें मैंने एक किलो मतलब रसगुल्ले बनाए हैं, तो मैंने इसमें आधा किलो चीनी ली है और आधा किलो का डबल यानी कि वन लीटर मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो बस मैंने एक बाउल, जैसे एक बाउल चीनी ली थी तो मैंने दो बाउल इसमें पानी ऐड कर लिया। इसी तरीके का बस यूज़ करना है फ्रेंड। और इसमें गैस ऑन कर लेंगे और इसे उबलने देंगे। जब ये पूरा उबल जाए, चीनी बिल्कुल घुल जाए, तब एक एक करके हमें इसमें अपने बॉल्स को डालना है। एक साथ नहीं डालेंगे वरना इसके जो गर्माहट है वो क्या होगी, कम हो जाएगी और रसगुल्ले नहीं होंगे। हमें इसकी गर्माहट की कंसिस्टेंसी का बहुत ध्यान रखना होगा। तो बस इसी तरीके से मैंने इसे खोला है। देखिए ये पहले से थोड़े से ज़्यादा फूल गए ना। अब हल्के हल्के हाथों से इसे थोड़ा सा चलाएंगे, थोड़ा सा हल्के हाथों से चलाना है ताकि हमारे जो रसगुल्ले हैं वो बिल्कुल ना फटे। और फिर से इसे मैं ढक दूँगी। ये प्रोसेस मैंने दो से तीन बार तक किया था। और ये देखिए लास्ट में हमारा मेरा रसगुल्ला कितने अच्छे से फूला है ना।
लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रसगुल्ले कैसे लगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe पसंद आती हो, अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को ज़रूर से लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली इसी तरह की प्यारी प्यारी recipe आप इंजॉय कर सकें। और हाँ, बेल ज़रूर दबा दीजिएगा जिससे मेरे आने वाली न्यू recipe के नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल जाएगी। Thank you so much और मेरी न्यू वीडियो के लिए वेट।